Hello guys, welcome back to my channel DAAWAT. तो चलिए आज हम लोग बनाने वाले हैं बिना अंडे का, बिना अवन का और बिना मैदे का और बिना चीनी का। जी हाँ, इतनी सारी चीज़ों के बिना आज हम लोग ये christmas स्पेशल plum cake बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और साथ ही साथ में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। और आज ना गाइस हम लोग इस केक में बिल्कुल भी चीनी का यूज़ नहीं करेंगे, उसकी जगह पर आज हम लोग इस केक में यूज़ करेंगे जैगरी या गुड़। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। पर आज मैंने लिया है आधा कप ये फ्रेश ऑरेंज जूस। आपको अगर फ्रेश ऑरेंजेस मिलते हैं तो उसका जूस ले लीजिएगा, नहीं तो जो टिन का ऑरेंज जूस मिलता है या जो रेडीमेड मिलता है वो भी ले सकते हैं। इसके बाद इसमें हम लोग थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, जैसे कि बादाम है, कैशू नट्स यानी कि काजू है, ब्लैक रेजिन्स है, थोड़ी सी चेरीज हमने ली है और थोड़ी सी ली है टूटी फ्रूटी। इसकी जो क्वांटिटी है वो आप अपने मनपसंद अनुसार, जैसे कि आपको अगर कोई ड्राई फ्रूट ज़्यादा पसंद है तो उसकी क्वांटिटी ज़्यादा भी ले सकते हैं। चलिए इसे हमने ऑरेंज जूस में डालकर अब रख देना है एक से दो घंटे के लिए। अच्छी तरह से ये सोख हो जाएगा, इसमें सारा ऑरेंज का फ्लेवर आ जाएगा। चलिए, जैसे कि मैंने कहा था कि आज हम लोग इस केक में चीनी का यूज़ नहीं करेंगे, तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप के करीब गुड़ या जो जैगरी होता है वो, उसे हमने पैन में डाल दिया है। आप चाहे तो इसकी जगह पर चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज हम लोग हेल्दी केक बनाने वाले हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर गुड़ का यूज़ किया है। तो आधा कप गुड़ में हम लोग सिर्फ और सिर्फ दो से तीन टेबलस्पून के करीब पानी डाल देंगे और इसका हमें कैरमल सिरप तैयार करना है। हर बार का जो plum cake बनता है, christmas cake बनता है, उसमें हम लोग जो चीनी से बना हुआ कैरमल सॉस होता है उसका यूज़ करते हैं, लेकिन आज मैंने यहाँ पर गुड़ का यूज़ किया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर गुड़ हमारा अच्छी तरह से मेल्ट होना शुरू हो चुका है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसे पकाना नहीं है, सिर्फ हमें गुड़ को मेल्ट करना है इस तरह से और इसका एक सॉस सा तैयार करना है। तो पूरी तरह से गुड़ यहाँ पर मेल्ट हो चुका है। अब हमें गैस का फ्लेम यहाँ पर बंद कर देना है और इस सॉस को हमें पूरी तरह से ना ठंडा होने देना है। फ्रिज में इसे नहीं रखिएगा, इसे बाहर ही रूम टेम्परेचर पर आने दीजिएगा। और ये थोड़ा सा थिक भी होने लगता है ठंडा होने के बाद। तो चलिए सबसे पहले इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक हम लोग केक के लिए बैटर बनाते हैं। तो उससे पहले एक काम और आपको करना है, वो है टिन को ग्रीस करना। तो आज मैंने यहाँ पर सेवन इंचेस का ये एल्यूमिनियम का केक टिन लिया है, मोल्ड लिया है। आपके पास ये नहीं है, आप कोई भी सेवन इंचेस का, एट इंचेस का घर का जो टिन होता है या स्टील का कोई डब्बा होता है वो भी ले सकते हैं। इसके बाद बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप दूध लिया है। वन फोर्थ कप हमने इसमें सनफ्लावर ऑयल डाल दिया है। वन टीस्पून हम लोग इसमें यूज़ करेंगे वनीला का एसेंस। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा चॉकलेट एसेंस भी डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह से दो मिनट तक हमने विस्कर की मदद से फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर एक छलनी रखकर हम लोग इसमें डाल देंगे एक कप गेहूं का आटा और वन फोर्थ कप डाल देंगे इसमें मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर है तो ज़रूर डालें, जो छोटे छोटे पाउचेस मिलते हैं ना मार्केट में वो भी ले सकते हैं। अगर है तो ज़रूर डालें, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। मिल्क पाउडर से ना केक हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और रिच टेस्ट में बनता है। इसके बाद हमने जो गुड़ वाला सिरप बना के रखा था ना सॉस, वो भी इसमें डाल दिया है और वो पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए, इस बात का भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो जो सारे नट्स हमने ऑरेंज जूस में सोक करके रखे थे ना, वो भी हमने इसमें डाल दिए हैं। इस तरह से हल्के हाथ से आपको इसे फेंट लेना है इस तरह से।
और जो नट्स है गाइज वो सारे ऑरेंज जूस में सोक होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सा फ्लेवर आता है इस plum cake में। अगर आपके पास टाइम है ना तो आप एक दिन पहले भी ऑरेंज जूस में ये सारे नट्स फ्रिज में सोक करके भी रख सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें डाल दिया है one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda या खाने का सोडा, और इसके बाद चुटकी भर नमक भी डाल दिया है। इसके बाद हम लोग इसमें एक चम्मच डाल देंगे जो सिनेमन यानी कि जो दालचीनी होती है उसका पाउडर, और आधा चम्मच हम लोग इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर। आप चाहे तो जिंजर पाउडर यानी कि जो सौंठ का पाउडर होता है वो भी इसमें डाल सकते हैं। ये जो स्पाइसेस का पाउडर होता है गाइज, इसी से ही ये plum cake ज़्यादा फ्लेवरफुल बनता है, खाने में भी टेस्टी बनता है। तो एक बार इस तरह से ये स्पाइसेस डालकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। चलिए ये जो सारा बैटर है केक का हमने इस टिन में डाल दिया है। टिन पहले से हमने तेल से ग्रीस करके रखा था। इसके बाद हम लोग इसे प्री हीटेड कुकर में पहले से ही पाँच मिनट पहले मैंने ये कुकर गर्म कर लिया था। इस ये केक टिन सिर्फ एक स्टील के स्टैंड पर रख देंगे। इसमें ना ही रेत नमक कुछ भी हमने डाला है, सिर्फ कुकर हमने इस तरह से ये गर्म किया था। 35 से 40 मिनट तक हमें इसे बेक करना है, लेकिन उससे पहले 25 मिनट होने के बाद हमें कुकर का ढक्कन खोलना है और थोड़े से जो ड्राई फ्रूट्स या नट्स है वो केक के ऊपर इस तरह से लगा देने हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है जो भी हम लोग ऊपर से डालते हैं वो पूरा केक के अंदर चला जाता है। तो इसके लिए हमने हाफ केक बेक होने के बाद ही ये इस तरह से ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर गार्निश किए हैं। ये दिखने में भी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं और केक के तले में नहीं बैठेंगे, ये ऊपर ही इस तरह से रहेंगे। तो चलिए अब हमारा केक हाफ बेक हुआ है, यहाँ पर पूरी तरह से नहीं, तो फिर से हम लोग कुकर का ढक्कन लगा देंगे। और हाँ गाइस, यहाँ पर कुकर के ऊपर की सीटी और अंदर की रबर की रिंग हमें निकाल लेनी है। तो इस तरह से पूरे 40 मिनट्स हो चुके हैं और देख सकते हैं हमारा केक एकदम बढ़िया से यहाँ पर बेक हो चुका है। कलर भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है। इसे बाहर निकाल कर हम लोग ना पूरी तरह से रूम टेम्परेचर पे आने देंगे, ठंडा होने देंगे और उसके बाद ही हम लोग इसे डिमोल्ड करेंगे। तो आज का जो केक बना है गाइज वो बिना चीनी का, बिना मैदे का और बिना अवन का, बिना अंडे का हमने इसे बनाया है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सा केक हमने इस तरह से आज बनाया है। तो आप लोग भी christmas के मौके पर ज़रूर इस केक को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही प्यारा सा, बढ़िया सा, सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा केक बनता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी एकदम परफेक्ट रेसिपी मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर की है।
तो christmas के मौके पर कुछ हेल्दी सा, बिना अंडे का, बिना अवन का और बिना चीनी का, स्पेशली आज हमने यहाँ पर जो चीनी यूज़ नहीं की है उसकी जगह पर जैगरी या गुड़ यूज़ किया है ना, वो कॉन्सेप्ट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। अगर आप लोग कुछ हेल्दी बनाना चाहते हैं, बच्चों को खिलाना चाहते हैं, तो ये बिना चीनी वाला गुड़ के साथ बना हुआ केक उन्हें ज़रूर बनाकर खिलाइए। उन लोगों को ये केक बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो ज़रूर रेसिपी ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आज का वीडियो रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye, God bless you, merry Christmas.